जैसा कि हमें पता है, M Shiksha Mitra में लगातार नए नए अपडेट आ रहे हैं। नए अपडेट होने के पश्चात M Shiksha Mitra में कोई नए ऑप्शन भी ऐड कर दिए जाते हैं। लेकिन अब एक बहुत अच्छी बात है कि अपना M Shiksha Mitra update करने के लिए इसका अपडेटेड वर्जन हमें चेक करने की आवश्यकता नहीं पड़ती, क्योंकि जैसे ही हम M Shiksha Mitra को ओपन करते हैं और यदि इसमें कोई नया अपडेट आता है तो इस प्रकार का एक मैसेज इसमें शो हो जाता है, जिसमें अपना M Shiksha Mitra update करने के लिए ऑप्शन दिए जाते हैं। इसमें हमें दो ऑप्शन दिए जाते हैं। पहला ऑप्शन, यदि हम अपने मोबाइल नेटवर्क से अपना M Shiksha Mitra update करना चाह रहे हैं तब आपको इस पर ही क्लिक रहने देना है और अपडेट पर क्लिक कर देना है। और यदि आप वाईफाई के थ्रू अपडेट करना चाह रहे हैं तब आपको अपना वाईफाई ओपन करना है और इस पर क्लिक करके अपडेट पर क्लिक कर देना है। तो बहुत ही आसानी से आपका M Shiksha Mitra update हो जाएगा। तो हम अपडेट पर क्लिक करते हैं और इसे अपडेट कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि हमारा M Shiksha Mitra update हो रहा है। आप देख सकते हैं कि यहाँ M Shiksha Mitra का लेटेस्ट वर्जन 14.2.1 आ चुका है, जबकि इसमें पिछला अपडेट बताया गया है जो कि 24 दिसंबर 2020 का है। अब यहाँ पर शिक्षकों के कुछ प्रश्न आ रहे थे, जैसे M Shiksha Mitra को अपडेट कर लेने के पश्चात इसमें दिए गए ऑप्शन काम नहीं करते हैं। तो इसमें बताना चाहेंगे कि अपना M Shiksha Mitra update कर लेने के पश्चात आपको अपना मोबाइल एक बार रिस्टार्ट कर लेना है। अपना मोबाइल रीस्टार्ट कर लेने के पश्चात M Shiksha Mitra में दिए गए सभी ऑप्शन कार्य करने लगेंगे। यदि इसके पश्चात भी M Shiksha Mitra में दिए गए ऑप्शन कार्य नहीं कर रहे हैं तब आपको अपना M Shiksha Mitra uninstall कर लेना है और इसके पश्चात पुनः इसे इंस्टॉल करना है और नियम अनुसार इसमें लॉगिन हो जाना है। तब निश्चित रूप से M Shiksha Mitra में दिए गए सभी ऑप्शन कार्य करेंगे। तो हमारे द्वारा M Shiksha Mitra update कर लिया गया है। हम इसे आगे प्रोसेस करके देखते हैं कि अब इसमें कौन सा ऑप्शन ऐड किया गया है। आगे प्रोसेस करने पर हम देखेंगे कि अभी इसमें कोई भी ऑप्शन ऐड नहीं किया गया है, लेकिन इसमें एक परिवर्तन जरूर हुआ है और वो है प्रतिभा पर्व कार्यक्रम। तो हम इस पर क्लिक करके देखते हैं कि आखिर इसमें क्या ऐड किया गया है। जैसे ही आप प्रतिभा पर्व कार्यक्रम पर क्लिक करेंगे तो आपके स्क्रीन पर एक मैसेज आएगा कि मास्टर डाटा डाउनलोड करें, तो आपको अपना मास्टर डाटा डाउनलोड कर लेना है। अब हम यहाँ पर देखेंगे कि कुछ ऑप्शन दिए गए हैं जो कि लास्ट ईयर भी हमें देखने के लिए मिले थे, तो हम इन पर क्लिक करके देखते हैं। क्लिक करने पर यहाँ मैसेज आता है you are not authorised to access this features, अर्थात इन ऑप्शनों को अभी एक्टिव नहीं किया गया है, तो इसे हम ओके कर देते हैं। तो इसमें बताना चाहेंगे कि आगामी जनवरी माह में 20 से 30 जनवरी के मध्य जो अर्धवार्षिक परीक्षा जो कि प्रतिभा पर्व के रूप में आयोजित होना है, उसके डेटा इसमें फिल करने होंगे। प्रतिभा पर्व का डेटा कैसे फिल करें, इसके लिए चैनल में वीडियो अपलोड किया जाएगा जिसे आप देख सकते हैं। तो ये थी M Shiksha Mitra के अपडेशन के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी। वीडियो कैसा लगा कृपया कमेंट्स कर अपने सुझाव जरूर दें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.